A very special good morning to all of you. Welcome back to my channel Study with Abhimaan. So आज मैं आप लोगों के लिए यूपी Polytechnic Entrance Exam 2023 के लिए यानी 2023 के लिए साइंस में फिजिक्स के चैप्टर नंबर फर्स्ट का पार्ट टू लेकर आया हूँ। सो चैप्टर का नाम क्या है? चैप्टर का नाम है मापन, जिसे हम इंग्लिश में बोलते हैं Measurement. सो इससे पहले मैंने इस चैप्टर का पार्ट वन ऑलरेडी अपलोड कर दिया है और पार्ट वन में मैंने आप लोगों को इस चैप्टर के कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट थ्योरी पार्ट्स के बारे में डिटेल में पढ़ाया हुआ है और इस चैप्टर के बेसिक कॉन्सेप्ट्स के बारे में डिटेल में बताया हुआ है। सो अगर अभी तक आप लोगों ने पार्ट वन वाली वीडियो को नहीं देखा है तो इस वीडियो के लिंक मैंने आप लोगों को इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है, आप वहां से जाकर के पार्ट वन वाली वीडियो को देख सकते हैं और ज़रूर देख लीजिएगा, क्योंकि मैंने आप लोगों को पहले ही बताया हुआ है कि इस चैप्टर का थ्योरी पार्ट आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अगर चैप्टर के थ्योरी पार्ट को अच्छे से नहीं पढ़ेंगे आप तो आप इस चैप्टर के क्वेश्चंस को भी नहीं सॉल्व कर पाएंगे। और ये भी मैंने आप लोगों को बताया था कि इस चैप्टर का थ्योरी पार्ट आप लोगों का लेंदी है, यानी काफ़ी बड़ा है, तो मैं कोशिश करूंगा कि दो से तीन पार्ट में इस चैप्टर का थ्योरी पार्ट मैं आपका कंप्लीट करवा दूं। सो आज ही आपके इस चैप्टर का पार्ट टू है, तो आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को इस चैप्टर के आगे के जो कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट थ्योरी पार्ट्स आप लोगों के दिए हुए हैं, जो टॉपिक्स दिए गए हैं, वो मैं आपको यहाँ पे पढ़ाऊंगा। तो चलिए देखते हैं आज का हमारा यहाँ पे फर्स्ट टॉपिक क्या दिया है। तो जैसा कि आप लोगों को अपनी स्क्रीन के ऊपर दिख रहा होगा, यहाँ पे लिखा हुआ है महत्वपूर्ण परिभाषाएं, जिसे हम इंग्लिश में क्या बोलेंगे, इंपॉर्टेंट डेफिनेशंस। तो यहाँ पे सबसे पहला टॉपिक इसके अंतर्गत हमारा क्या दिया है, प्रकाश वर्ष, जिसको हम इंग्लिश में क्या बोलते हैं, लाइट ईयर बोलते हैं। ये टॉपिक आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट है और इस टॉपिक से आपके एंट्रेंस एग्जाम में कई बार क्वेश्चंस पूछे जा चुके हैं। अभी मैं आपको क्वेश्चंस भी बताऊंगा कि कैसे क्वेश्चंस आप लोगों से पूछे जाते हैं इस टॉपिक से रिलेटेड। तो चलिए सबसे पहले देखते हैं आखिर ये प्रकाश वर्ष होता क्या है। तो जैसा कि आप लोगों को अपनी स्क्रीन के ऊपर दिख रहा होगा, यहाँ पे सबसे पहली लाइन क्या लिखी है कि प्रकाश वर्ष दूरी का मात्रक है। मोस्ट इंपॉर्टेंट लाइन यहाँ पे लिखी हुई है। यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, प्रकाश वर्ष दूरी का मात्रक है। अब यहीं से आप लोगों से एक क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। क्वेश्चन क्या पूछा जाता है, आप लोगों से पूछ लिया जाता है कि प्रकाश वर्ष मात्रक है, और आपको चार ऑप्शंस दे दिए जाते हैं जिसमें आपको ऑप्शन के रूप में दूरी भी लिखा हुआ मिलेगा। तो ध्यान रखिएगा, प्रकाश वर्ष दूरी का मात्रक है। मैं आप लोगों को बता दूं, यूपी Polytechnic Entrance Exam 2015 में यानी 2015 के Polytechnic Entrance Exam में आप लोगों से यही क्वेश्चन पूछा गया था कि प्रकाश वर्ष मात्रक है, और चार ऑप्शंस आपको दे दिए गए थे। पहला ऑप्शन दिया हुआ था समय का, दूसरा ऑप्शन दिया हुआ था प्रकाश की चाल का, तीसरा ऑप्शन दिया हुआ था दूरी का, और चौथा ऑप्शन आपको दिया गया था प्रकाशमितीय ऊर्जा का। तो आप क्या बोलेंगे? प्रकाश वर्ष मात्रक है दूरी का। ध्यान रखिएगा, ये जरूर याद कर लीजिएगा। और 2015 के अलावा कई बार ये क्वेश्चन आपके Polytechnic Entrance Exam में पूछा जा चुका है, तो याद कर लीजिएगा, प्रकाश वर्ष दूरी का मात्रक है। अब देखिएगा इसके बाद यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, निर्वात में प्रकाश द्वारा एक वर्ष में चली गई दूरी को प्रकाश वर्ष कहते हैं, ये भी आपको ध्यान रखना है। अब यहां से भी आपसे एक क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि निर्वात में प्रकाश द्वारा एक वर्ष में चली गई दूरी को क्या कहते हैं, तो आप क्या बोलेंगे? प्रकाश वर्ष कहते हैं, यानी लाइट ईयर कहते हैं, ये भी आपको ध्यान रखना है। अब देखिए यहाँ पे आगे आपको एक रिलेशन दिया हुआ है, एक प्रकाश वर्ष बराबर क्या होता है, 9.46 into ten raise to the power 15 metre. ये रिलेशन आपको याद होना बहुत ही जरूरी है। देखिए ये आपसे डायरेक्ट क्वेश्चन के रूप में भी पूछा जा सकता है कि एक प्रकाश वर्ष बराबर होता है, चार ऑप्शंस दे दिए जाएंगे जिसमें आपको ये वाला ऑप्शन भी लिखा हुआ मिलेगा, तो ध्यान रखिएगा एक प्रकाश वर्ष बराबर होता है 9.46 into ten raise to the power 15 metre, या फिर आप बोल सकते हैं is equal to ten raise to the power 16 metre, वो भी लगभग के, ये आपको ध्यान रखना है। और ये रिलेशन आपको याद होना जरूरी है क्योंकि जब आप इस चैप्टर के न्यूमेरिकल्स को सॉल्व करेंगे ना, तो वहां पे हम इस रिलेशन का यूज करेंगे, ये आपको ध्यान रखना है। तो एक प्रकाश वर्ष बराबर 9.46 into ten raise to the power 15 metre, या फिर आप बोल सकते हैं is equal to ten raise to the power 16 metre के लगभग होता है। और अगर आप किलोमीटर में बोलेंगे तो देखिए यहाँ पे ten raise to the power 13 kilometre, वो भी लगभग के, ये भी आपको ध्यान रखना है। तो ये जो टॉपिक अभी आपने पढ़ा प्रकाश वर्ष, ये पूरा टॉपिक आपको अच्छे से लर्न कर लेना है। इस टॉपिक से आपके एंट्रेंस एग्जाम में 3 से 4 क्वेश्चंस पहले पूछे जा चुके हैं और सभी क्वेश्चंस के बारे में मैंने आपको बता भी दिया है, तो आप लोग इस टॉपिक को अच्छे से जरूर पढ़ लीजिएगा, ठीक है। अब चलिए इसके बाद देखते हैं नेक्स्ट हमारा क्या दिया है। नेक्स्ट टॉपिक हमारा दिया है माध्य सौर दिवस, जिसको हम इंग्लिश में क्या बोलते हैं, मीन सोलर डे। देखिए।
ये भी टॉपिक आपका इंपॉर्टेंट है, यहाँ से भी आपके क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। अभी मैं आपको बताऊंगा कि कौन-कौन से क्वेश्चंस आपसे पूछे जा सकते हैं, लेकिन उससे पहले हम यहाँ पे ये जान लेते हैं कि आखिर ये माध्य सौर दिवस होता क्या है। तो देखिए यहाँ पे लिखा क्या हुआ है, एक वर्ष के सभी सौर दिवसों के औसत को, औसत से मतलब क्या हो जाएगा, एवरेज को, ध्यान रखिएगा, माध्य सौर दिवस कहते हैं। तो सबसे पहले आपको यह पता होना चाहिए, ये जो लाइन लिखी हुई है कि एक वर्ष के सभी सौर दिवसों के औसत को माध्य सौर दिवस कहते हैं, यानी मीन सोलर डे कहते हैं। अब देखिए आपसे पूछा कैसे जाएगा क्वेश्चन, आपसे पूछ लिया जाएगा एक वर्ष के सभी सौर दिवसों के औसत को क्या कहा जाता है। चार ऑप्शंस आपको दे दिए जाएंगे, तो ध्यान रखिएगा क्या कहा जाता है, माध्य सौर दिवस, जिसको हम इंग्लिश में बोलते हैं मीन सोलर डे, ये आपको ध्यान रखना है। अब देखिए इसके बाद आपकी एक और मोस्ट इंपॉर्टेंट लाइन लिखी है कि एक माध्य सौर दिवस छियासी हजार चार सौ सेकेंड के बराबर होता है। आपसे क्वेश्चन क्या पूछा जाएगा, आपसे क्वेश्चन पूछ लिया जाएगा कि एक माध्य सौर दिवस बराबर होता है, तो आप क्या बोलेंगे, छियासी हजार चार सौ सेकेंड के बराबर होता है। ये आपको ध्यान रखना है, यानी एक माध्य सौर दिवस छियासी हजार चार सौ सेकेंड के बराबर होता है, ये नोट कर लीजिएगा। फिर इसके बाद देखिए क्या लिखा है, अर्थात एक सेकेंड बराबर वन अपॉन में क्या हो जाएगा, यहां पे देखिए वन अपॉन में यहां पे छियासी हजार चार सौ माध्य सौर दिवस, ये भी रिलेशन आपको ध्यान रखना है। One second is equal to क्या हो जाएगा, वन अपॉन में यहाँ पे 86,400 माध्य सौर दिवस, क्योंकि एक माध्य सौर दिवस छियासी हजार चार सौ सेकेंड के बराबर होता है, तो एक सेकेंड बराबर यहाँ पे क्या हो जाएगा वन, और अपॉन में यहाँ पे 86,400 माध्य सौर दिवस। तो ये भी रिलेशन आपको अच्छे से लर्न कर लेना है। ये दोनों ही टॉपिक मैं आपको बता दूं, प्रकाश वर्ष और माध्य सौर दिवस, ये दोनों ही टॉपिक आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट है। देखिए अगर आप अपनी अरिहंत की बुक में चेक करेंगे ना, तो जो यहाँ पे महत्वपूर्ण परिभाषाएं दी गई हैं वहाँ पे आपको कई डेफिनेशंस देखने को मिलेंगी, लेकिन जो इंपॉर्टेंट है वही मैं आपको पढ़ा रहा हूँ। वैसे तो बहुत सारी परिभाषाएं दी गई हैं, लेकिन वहाँ से क्वेश्चंस ही नहीं पूछे जाते, तो पढ़ाने का कोई फायदा भी नहीं है। जो इंपॉर्टेंट है वही मैं आपको पढ़ा रहा हूँ। तो प्रकाश वर्ष और माध्य सौर दिवस, ये दोनों टॉपिक आपको अच्छे से तैयार कर लेना है। जितने क्वेश्चंस बन सकते थे वो भी मैंने आपको बता दिए हैं, इससे बाहर कोई क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा, ठीक है। तो अच्छे से तैयार कर लीजिएगा। अब इसके बाद देखेंगे अगला हमारा टॉपिक यहाँ पे क्या दिया है।
सो नेक्स्ट टॉपिक आप लोगों को अपनी स्क्रीन के ऊपर दिख रहा होगा, लंबाई, द्रव्यमान तथा समय के अन्य मात्रक। देखिए मात्रक के बारे में यानी यूनिट्स के बारे में मैंने आप लोगों को इससे पहले पढ़ाया हुआ है। पार्ट वन में मैंने आप लोगों को मात्रक के बारे में पढ़ाया था, मूल मात्रक क्या होते हैं, व्युत्पन्न मात्रक क्या होते हैं, और मात्रकों की पद्धति के बारे में भी मैंने आपको पढ़ाया हुआ है। एफपीएस पद्धति, एमकेएस पद्धति, सीजीएस पद्धति, एसआई पद्धति, और यहाँ तक मात्रक भी मैंने आपको बताए हुए हैं। तो सब चेक कर लीजिएगा, पार्ट वन वाली वीडियो को जरूर पढ़ लीजिएगा, मैंने आपको पहले ही बता दिया है, ठीक है। वीडियो की लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने आपको दे दी है, आप लोग पढ़ लीजिएगा। तो यहाँ पे देखेंगे क्या लिखा हुआ है, लंबाई, द्रव्यमान तथा समय के अन्य मात्रक, इंग्लिश में बोलेंगे other units of length, mass and time. अब सबसे पहले यहाँ पे क्या दिया हुआ है, लंबाई के मात्रक, ठीक है, जिसको हम इंग्लिश में क्या बोलेंगे, यूनिट्स ऑफ लेंथ। तो आपको अपनी स्क्रीन के ऊपर यहाँ पे एक पूरा चार्ट यहाँ पे दिख रहा होगा, और देखिए अभी मैं आपको ये पूरा चार्ट डिटेल में समझाऊंगा, और इसका यूज हम कब करेंगे, जब हम इस चैप्टर के न्यूमेरिकल्स को सॉल्व करेंगे। और यहाँ से भी आप लोगों से क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, कैसे क्वेश्चन पूछा जाता है ये भी मैं आप लोगों को अभी आगे डिटेल में बताऊंगा। तो चलिए सबसे पहले देखते हैं यहाँ पे लंबाई के मात्रक, इंग्लिश में बोलेंगे यूनिट्स ऑफ लेंथ। तो सबसे पहले यहाँ पे क्या लिखा है, पहले रिलेशन को देखिएगा, यहाँ पे लिखा हुआ है one angstrom is equal to ten raise to the power minus ten metre होता है। ये आपको ध्यान रखना है, ये आपको लर्न करना होगा। देखिए यहाँ पे एक साइन बना हुआ है, ये साइन देखिएगा, ये किसका है, ये एंगस्ट्रॉम का साइन है। इसे हम क्या बोलते हैं, देखिए एंगस्ट्रॉम लिखिए या फिर आप ये साइन बना दीजिए, बात एक ही होगी, इसका मतलब भी क्या हो जाएगा, एंगस्ट्रॉम ही होगा। ये आपको ध्यान रखना है। तो सबसे पहले आपको क्या लर्न करना है कि one angstrom is equal to ten raise to the power minus ten metre. अब देखिए डायरेक्ट आपसे क्वेश्चन पूछ लिया जाएगा कि एक एंगस्ट्रॉम बराबर होता है, चार ऑप्शंस आपको दे दिए जाएंगे जिसमें आपको ten raise to the power minus ten metre भी लिखा हुआ मिलेगा। तो आपको ध्यान रखना है कि एक एंगस्ट्रॉम बराबर होता है ten raise to the power minus ten metre के, ये आपको ध्यान रखना है। तो देखिए इतना तो आपने जान लिया कि एक एंगस्ट्रॉम बराबर क्या होता है, ten raise to the power minus ten metre होता है। लेकिन अगर आपसे ये पूछ लिया जाए कि एक मीटर में, ठीक है, आपसे पूछ लिया जाए कि एक मीटर में कितने एंगस्ट्रॉम होते हैं, तब आप क्या बोलेंगे, ये भी तो आपसे पूछा जा सकता है और पूछा जाएगा। ध्यान रखिएगा कि एक मीटर में कितने एंगस्ट्रॉम होते हैं तो आप क्या बोलेंगे, तो आप बोलेंगे one metre is equal to ten raise to the power टेन, ठीक है। पावर यहाँ पे क्या हो जाएगी, पॉजिटिव हो जाएगी, और यहाँ पे आप क्या लिख देंगे, एंगस्ट्रॉम। तो ध्यान रखिएगा एक मीटर में कितने एंगस्ट्रॉम होते हैं, तो one metre is equal to आपका हो जाएगा ten raise to the power ten angstrom. Power जो आपकी होगी यहाँ पे पॉजिटिव होगी, ध्यान रखिएगा। फिर से समझाता हूं। सबसे पहले हमने क्या पढ़ा कि एक एंगस्ट्रॉम बराबर क्या होता है, तो एक एंगस्ट्रॉम बराबर ten raise to the power minus ten metre होता है। यहाँ पे पावर निगेटिव होती है, ध्यान रखिएगा। लेकिन अगर आपसे ये पूछ लिया जाए कि एक मीटर में कितने एंगस्ट्रॉम होते हैं, तो one metre is equal to ten raise to the power ten angstrom हो जाएगा। यहाँ पे मैंने ये एंगस्ट्रॉम का साइन यहाँ पे बनाया हुआ है, चिन्ह बनाया हुआ है, ध्यान रखिएगा। पावर यहाँ पे पॉजिटिव हो जाएगी। तो दोनों तरीके से आपको पता होना जरूरी है, क्योंकि जब आप इस चैप्टर के न्यूमेरिकल्स को सॉल्व करेंगे ना, तो वहां पे आप इन सभी, ये जो आपके यहाँ पे पॉइंट्स लिखे हुए हैं, इन सभी पॉइंट्स का हम यूज करेंगे, ध्यान रखिएगा, इन सभी रिलेशंस का यूज करेंगे, ठीक है। तो ये एंगस्ट्रॉम वाला मैंने आपका क्लियर कर दिया। अब इसके बाद समझिएगा नेक्स्ट हमारा क्या दिया हुआ है। नेक्स्ट हमारा यहाँ पे माइक्रोन दिया हुआ है। देखिए यहाँ पे क्या लिखा है, one micron is equal to क्या होता है, ten raise to the power minus six metre होता है। तो आपसे क्वेश्चन क्या पूछा जाएगा, आपसे क्वेश्चन ये पूछ लिया जाएगा कि एक माइक्रोन बराबर होता है। चार ऑप्शंस आपको दे दिए जाएंगे जिसमें आपको ten raise to the power minus six metre भी लिखा हुआ मिलेगा। तो आप ध्यान रखिएगा one micron is equal to ten raise to the power minus six metre होता है, ठीक है। देखिए यहाँ पे एक साइन आपको दिख रहा होगा, ये, ये किसका साइन है, ये माइक्रोन का साइन है। देखिए अगर माइक्रोन ना लिख करके आप ये साइन भी बना देंगे तब भी यहाँ पे माइक्रोन ही माना जाएगा, ये आपको ध्यान रखना है। तो आपने ये जान लिया कि one micron is equal to ten raise to the power minus six metre होता है, ये तो आपने जान लिया। लेकिन अगर आपसे ये पूछ लिया जाए कि एक मीटर में, ठीक है, क्या पूछ लिया जाए कि एक मीटर में कितने माइक्रोन होते हैं, तब आपका आंसर क्या होगा, तब तो आप कंफ्यूज हो जाएंगे। तो मैं आपको बता दूं कि one metre is equal to होता है ten raise to the power six, और यहां पे आप क्या लिख देंगे, माइक्रोन लिख देंगे। पावर यहां पे क्या हो जाएगी, पॉजिटिव हो जाएगी। तो क्या हो जाएगा अगर आपसे पूछा जाए कि एक मीटर में कितने माइक्रोन होते हैं, या आपसे ये पूछ लिया जाए कि एक मीटर कितने माइक्रोन के बराबर होता है, तो आप क्या बोलेंगे, ten raise to the power six micron. तो ये दोनों तरीके से आपको लर्न होना जरूरी है। एक बार फिर रिपीट कर देता हूं, एक माइक्रोन इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, one micron is equal to ten raise to the power minus six metre. या फिर आपसे पूछ लिया जाए कि एक मीटर में कितने माइक्रोन होते हैं, तो आप बोलेंगे ten raise to the power, यहाँ पे पावर जो आपकी होगी पॉजिटिव हो जाएगी, Ten raise to the power six micron हो जाएगा। तो दोनों तरीके से आपको ये ध्यान रखना है, इसीलिए दोनों तरीके से आपको बता दे रहा हूं ताकि आपको कोई कंफ्यूजन ना हो। तो यहां तक समझ गए होंगे। अब नेक्स्ट हम यहां पे देख लेते हैं वन सेंटीमीटर क्या लिखा हुआ है, one centimetre is equal to ten raise to the power minus two metre दिया हुआ है। तो आपको ये पता होना चाहिए, आपसे डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाएगा कि एक सेंटीमीटर बराबर होता है, तो आप क्या बोलेंगे, ten raise to the power minus two metre होता है। ये आपने समझ लिया ना। लेकिन अगर आपसे ये पूछ लिया जाए कि एक मीटर में क्या पूछ दिया जाए कि एक मीटर में कितने सेंटीमीटर होते हैं, तब आप क्या बोलेंगे, तो क्या हो जाएगा, पावर यहां पे आपकी हो जाएगी positive ten raise to the power two, और क्या लिख देंगे यहां पे, हम लिख देंगे सेंटीमीटर। तो ये आपको समझ में आ गया होगा। मैं आपको डिटेल में समझा दूं। देखिए एक मीटर बराबर आपका क्या होता है, आप लोगों ने पढ़ा होगा, आपको पता होगा कि one metre is equal to क्या होता है, हंड्रेड सेंटीमीटर होता है, ये आपको पता है ना। अब हंड्रेड को हम पावर के रूप में लिखेंगे तो क्या हो जाएगा, ten raise to the power two, दस की घात दो का मान सौ और सेंटीमीटर, तो ऐसे भी आप समझ सकते हैं। तो ये भी मैंने आपको ऊपर समझा दिया। तो देखिए एक सेंटीमीटर बराबर दस की घात माइनस दो मीटर, या फिर आप बोल सकते हैं ten raise to the power minus two metre. लेकिन अगर आपसे ये पूछा जाए कि एक मीटर में कितने सेंटीमीटर होते हैं, तो ten raise to the power, यहाँ पे जो पावर होगी वो पॉजिटिव हो जाएगी, ten raise to the power two centimetre. और ऊपर मैंने आपको समझाया भी सॉल्व करके, आपको समझ में आ गया होगा। तो यहाँ तक ये आपको समझ में आ गया, तो अच्छे से इसको जरूर पढ़ लीजिएगा। अब नेक्स्ट देखिएगा हमारा क्या दिया है, वन मेगामीटर। तो one megametre is equal to क्या होता है, ten raise to the power six metre होता है। देखिए ये मेगामीटर ये तो अभी तक आपसे पूछा नहीं गया आपके एग्जाम में और ना ही आगे पूछा जाएगा, लेकिन ध्यान रखिएगा दिया हुआ है तो अच्छे से पढ़ लीजिएगा। One megametre is equal to क्या होता है, ten raise to the power six metre होता है। एक बार लर्न कर लीजिएगा इसको, ठीक है। पूछा नहीं गया है लेकिन हो सकता है आगे पूछ लिया जाए। तो एक मेगामीटर बराबर क्या होता है, ten raise to the power six metre होता है, ये आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट दिया है one terametre. One terametre is equal to क्या होता है, ten raise to the power twelve metre होता है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। इसको आप डायरेक्ट लर्न कर लीजिएगा। One terametre is equal to ten raise to the power twelve metre होता है, ठीक है। अब नेक्स्ट आगे देखेंगे, देखिए यहाँ पे आपका ये वाला मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आपके एग्जाम में पूछा भी जा चुका है। क्या लिखा है, one nanometre is equal to क्या होता है, तो one nanometre is equal to होता है Ten raise to the power minus nine metre होता है। ये आपको ध्यान रखना है। One nanometre is equal to ten raise to the power minus nine metre होता है। अब यहाँ से आपसे ये भी पूछा जा सकता है, अगर मैं आपसे पूछ लूँ कि एक मीटर में, ठीक है, मैं आपसे पूछ लूँ कि एक मीटर में कितने नैनोमीटर होते हैं, तब आप आंसर क्या करेंगे? तो एक मीटर में कितने नैनो, नैनोमीटर होते हैं, मैं आपको बता दूँ, पावर जो यहाँ पे होगी ये आपकी प्लस हो जाएगी, ten raise to the power nine कर देंगे, ठीक है, ten raise to the power nine, और आगे क्या लिख देंगे, नैनोमीटर, एन और एम, एन से मतलब क्या हो जाएगा नैनो, एम से मतलब मीटर हो जाएगा। देखिए शॉर्ट में यहाँ पे ब्रैकेट में लिखा भी हुआ है। तो देखिए सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि एक नैनोमीटर बराबर क्या होता है, ten raise to the power minus nine metre होता है, ये आपको पता होना चाहिए। फिर आपसे क्या पूछा जाएगा कि एक मीटर में, क्या पूछा जाएगा कि एक मीटर में कितने नैनोमीटर होते हैं, तो आप बोलेंगे एक मीटर बराबर ten raise to the power nine nanometre, power यहाँ पे पॉजिटिव हो जाएगी। बस इतना आपको यहाँ पे ध्यान रखना है, यहाँ पे कंफ्यूज मत होइएगा, ठीक है। तो I hope आपको ये समझ में आ गया होगा नैनोमीटर वाला, ठीक है। अब नेक्स्ट देखेंगे, नेक्स्ट हमारा क्या दिया है, वन मिलीमीटर। देखिए मिलीमीटर को शॉर्ट में हम एम एम बोलते हैं, एम से मतलब मिली, एम से मतलब मीटर, दो बार एम एम लिखा हुआ है ना, जैसा कि आपको दिख रहा होगा। तो one millimetre is equal to ten raise to the power minus three metre होता है। ये आपने देखा, ये आपको समझ में आ गया होगा। लेकिन अगर आपसे ये पूछ लिया जाए कि एक मीटर में, ठीक है, आपसे पूछ दिया जाए कि एक मीटर में कितने मिलीमीटर होते हैं, ये आपसे पूछ दिया जाए तो आप क्या बोलेंगे? अगर आपसे पूछ दिया जाए कि एक मीटर में कितने मिलीमीटर होते हैं, तब आप क्या बोलेंगे? तो क्या होगा, ये जो पावर आपकी होगी ये आपकी पॉजिटिव हो जाएगी, ten raise to the power three हो जाएगा। और क्या आप लिख देंगे आगे, एम एम यानी मिलीमीटर, यानी एक मीटर बराबर क्या होता है, ten raise to the power three millimetre होता है। तो ये भी रिलेशन आपको ध्यान रखना है। सबसे पहले आपको ये ध्यान रखना है कि एक मिलीमीटर बराबर ten raise to the power minus three metre होता है। लेकिन अगर आपसे पूछ लिया जाए कि एक मीटर में कितने मिलीमीटर होते हैं, तो एक मीटर में कितने मिलीमीटर होते हैं, ten raise to the power three millimetre. तो दोनों तरीके से आपको ध्यान रखना है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो ये मैंने आपको बता दिया। नेक्स्ट यहाँ पे वन किलोमीटर दिया हुआ है, one kilometre is equal to क्या होता है, ten raise to the power three metre होता है। तो मैं आपको डिटेल में समझा दूं। देखिए एक किलोमीटर बराबर होता क्या है, ये आप सब लोगों ने पढ़ा होगा छोटी क्लासेस में। एक किलोमीटर बराबर होता है वन थाउजेंड मीटर, ये तो आपको पता ही होगा। एक किलोमीटर बराबर क्या होता है, एक हजार मीटर होता है, ये आपको पता है। अब इस एक हजार को अगर हम दस की घात के रूप में लिखें तो क्या लिख सकते हैं, ten raise to the power three, क्योंकि दस की घात तीन का मान ही तो एक हजार होता है और ये मीटर हो जाएगा। तो इसीलिए एक किलोमीटर बराबर क्या लिखा जाता है, ten raise to the power three metre. ये क्लियर। अब नेक्स्ट देखेंगे हमारा यहाँ पे वन गीगा मीटर दिया हुआ है, समझिएगा यहाँ पे गीगा मीटर लिखा हुआ है, तो one giga metre is equal to क्या होता है, ten raise to the power nine metre होता है। ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। ये आपको डायरेक्ट लर्न कर लेना, ये आपसे पूछा नहीं जाता, लेकिन फिर भी ध्यान रखिएगा कि एक गीगा मीटर बराबर दस की घात नौ मीटर यानी ten raise to the power nine metre होता है। अब देखिएगा नेक्स्ट आपका दिया हुआ है, नेक्स्ट ये प्रकाश वर्ष वाला, ये आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये आपसे जरूर पूछा जाएगा और पूछा जा चुका है। एक प्रकाश वर्ष बराबर क्या होता है, one light year is equal to क्या होता है, तो आप बोलेंगे nine point four six into ten raise to the power fifteen metre, या फिर आप बोल सकते हैं ten raise to the power sixteen metre, वो भी लगभग के क्या हो जाएगा, लगभग। ये आपको ध्यान रखना है, अभी ऊपर ही मैंने आपको पढ़ाया हुआ था, मैं आपको थोड़ा ऊपर लेके चलता हूं। ये देखिएगा, एक प्रकाश वर्ष बराबर 9.46 point four six into ten raise to the power fifteen metre या is equal to ten raise to the power sixteen metre लगभग के होता है। तो ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। 10 की घात 15 ये तो होता ही, लेकिन 10 की घात 16 मीटर भी कहीं कहीं आपको लिखा हुआ मिलेगा लगभग के, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो इसीलिए नीचे भी मैंने आपको यहाँ पे बता दिया। तो ये जो आपका टॉपिक था लंबाई के मात्रक, ये मैंने आपका क्लियर करा दिया, ये आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब देखिए अगर आप ये अच्छे से पढ़ लेंगे ना तो आगे का जो आपका टॉपिक है द्रव्यमान के मात्रक, समय के मात्रक, वो सब आपको आसानी से समझ में आएगा, क्योंकि यहाँ पे एक याद कर लेंगे, ये पूरा अगर अच्छे से आप पढ़ लेते हैं तो आगे के आपको आसानी से याद हो जाएंगे। कैसे, अभी मैं आपको समझाता हूँ। नेक्स्ट देखते हैं यहाँ पे हमारा क्या दिया हुआ है, द्रव्यमान के मात्रक, जिसे हम इंग्लिश में क्या बोलेंगे, यूनिट्स ऑफ मास आपका दिया हुआ है, ठीक है। अब समझिएगा यहाँ पे सबसे पहले क्या लिखा हुआ है, एक माइक्रोग्राम लिखा हुआ है, ठीक है, माइक्रो लिखा हुआ है और ऊपर भी हमारा माइक्रो आया हुआ था, लेकिन वहां पे देखिएगा माइक्रोन लिखा हुआ था, समझिएगा, ठीक है। तो यहां पे क्या लिखा हुआ है, एक माइक्रोग्राम लिखा हुआ है। तो one microgram is equal to क्या होता है, Ten raise to the power minus six kilogram होता है, ये आपको ध्यान रखना है। और ऊपर हमने एक माइक्रोन पढ़ा हुआ था, देखिए माइक्रोन सिंबल देखिएगा, यहाँ भी माइक्रोन का है, यहाँ भी है। तो देखिए वहां पे ऊपर पावर क्या लगी थी, माइनस सिक्स ना, तो पावर यहाँ भी माइनस सिक्स ही लगेगी, ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो one microgram is equal to क्या होता है, ten raise to the power minus six kilogram, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अब देखिएगा नेक्स्ट हमारा क्या दिया है, वन मिलीग्राम दिया हुआ है। ऊपर हमने क्या पढ़ा हुआ था, वन मिलीमीटर पढ़ा हुआ था। देखिए वहां पे मीटर था क्योंकि हम क्या पढ़ रहे थे, हम लंबाई के मात्रक को पढ़ रहे थे, ठीक है। अब यहाँ पे क्या है, यहाँ पे समझिएगा, यहाँ पे आपका ग्राम दिया हुआ है, आपको ग्राम लिखा हुआ मिल रहा है, माइक्रोग्राम, मिलीग्राम, क्योंकि हम द्रव्यमान के मात्रक को पढ़ रहे हैं, समझिएगा। ये देखिएगा यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, ठीक है। तो देखेंगे यहाँ पे one milligram is equal to आपका क्या हो जाएगा, ten raise to the power minus three, और यहाँ पे किलोग्राम रहेगा क्योंकि द्रव्यमान के मात्रक पढ़ रहे हैं। ऊपर हमने क्या देखा था, one millimetre is equal to ten raise to the power minus three, यहाँ पे मीटर हो रहा था क्योंकि हम लंबाई के मात्रक को पढ़ रहे थे। तो इसीलिए मैंने आपसे कहा अगर ये ऊपर वाला याद होगा ना तो नीचे वाला तो आप वैसे ही आपको याद हो जाएगा। देखिए यहाँ पे मिली, केवल मिली पे आपको फोकस करना है। आपको अगर देखिए लंबाई का मात्रक आएगा तो मिलीमीटर लिखा हुआ मिलेगा, द्रव्यमान का आएगा तो मिली के साथ ग्राम में आपको लिखा हुआ मिलेगा, लेकिन जो पावर होंगी देखिए यहाँ पे माइनस थ्री, यहाँ भी माइनस थ्री वही लगेगी। तो ये मैंने इसीलिए मैंने आपसे कहा कि ऊपर वाला याद तो नीचे वाला तो आपको ऑटोमेटिकली यहाँ पे याद हो जाएगा, प्रॉब्लम नहीं होगी, ठीक है। तो यहां तक समझ गए। अब समझेंगे इसके बाद नेक्स्ट हमारा क्या दिया है, एक ग्राम क्या दिया हुआ है, one gram is equal to क्या होता है, तो one gram is equal to होता है ten raise to the power minus three kilogram, ये आपको ध्यान रखना है। फिर इसके बाद देखिएगा वन क्विंटल, ये आपने जरूर सुना होगा, ये आपको पता होगा, क्विंटल के बारे में आपको जरूर पता होगा। तो one quintal is equal to क्या होता है, ten raise to the power two kilogram, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। अगर दस की घात दो को हम बदलेंगे, दस की घात दो का मतलब क्या हो जाएगा, दस गुणे दस हो जाएगा, ठीक है, दस गुणे दस यही तो होगा। दस दाम में कितना होता है, सौ होता है ना, सौ, और यहाँ पे किलोग्राम, तो किलोग्राम लिख देंगे। तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, एक कुंटल बराबर क्या होता है, दस की घात दो किलोग्राम, या फिर आप बोल सकते हैं यहाँ पे सौ किलोग्राम। आपको अपनी स्क्रीन के ऊपर यहाँ पे दिख रहा होगा दस की घात दो का मान क्या होता है, सौ किलोग्राम होता है ना, ये आप सबको पता। दस की घात दो का मान यहाँ पे क्या हो जाएगा, सौ हो जाएगा, और यहाँ पे किलोग्राम है तो किलोग्राम कर देंगे।
समझिएगा, एक कुंटल बराबर आपने क्या देखा, ten raise to the power two kilogram होता है, ये आपने देखा, ये मैंने लिखा। अब 10 की घात 2 को चेंज करेंगे तो देखिए 10 गुणे 10 यानी 100 और 100 किलोग्राम हो जाएगा। तो दोनों तरीके से याद रखिएगा कि एक कुंटल बराबर क्या होता है, 10 की घात 2 किलोग्राम या फिर 100 किलोग्राम, ये आप बोल सकते हैं, ठीक है, ये आपको समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट क्या दिया है, one metric ton, one metric ton is equal to क्या होता है, one metric ton is equal to होता है ten raise to the power three kilogram. और 10 की घात 3 को अगर हम चेंज करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, देखिए 10 गुणे 10 गुणे 10, तीन बार 10 हो आएगा ना यहाँ पे, तो देखिए 10 धाम में 100 और 100 की मल्टीप्लाई 10 में करवाएंगे तो हमें क्या मिलेगा, 1000 मिलेगा, ठीक है, 1000। और यहाँ पे क्या हो जाएगा, किलोग्राम, क्या हो जाएगा, किलोग्राम, ये हो जाएगा। तो one metric ton is equal to ten raise to the power three kilogram और 10 की घात 3 को बदलेंगे तो क्या हो जाएगा, 1000 और किलोग्राम तो रहेगा ही रहेगा। तो दोनों तरीके से ध्यान रखिएगा, one metric ton is equal to ten raise to the power three kilogram या फिर 1000 किलोग्राम होता है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। और देखिए शॉर्ट में सब कुछ लिखा हुआ है, माइक्रो का साइन और ग्राम को हम जी से रिप्रेजेंट करते हैं, इसीलिए देखिए ये माइक्रो और ग्राम ऐसे लिखते हैं, माइक्रोग्राम को शॉर्ट में ऐसे लिखेंगे। मिलीग्राम है तो देखिए मिली का मतलब एम हो जाएगा और ग्राम को हम जी से लिखते हैं तो इसीलिए एम जी, एम जी लिखा हुआ है। एक ग्राम तो ग्राम को शॉर्ट में हम जी से ही रिप्रेजेंट करते हैं तो जी ही लिखेंगे। क्विंटल तो क्विंटल को देखिए क्यू और टी से रिप्रेजेंट करते हैं, ये आपको ध्यान रखना है। मीट्रिक टन एम और टी से रिप्रेजेंट करते हैं, ये भी आपको ध्यान रखना है। तो ये भी क्लियर हो गया होगा, द्रव्यमान के मात्रक ये आपको यहाँ पे समझ में आ गए होंगे, ठीक है, ये आपको यहाँ पे अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब इसके बाद देखेंगे नेक्स्ट टॉपिक हमारा क्या दिया है। सो नेक्स्ट टॉपिक आप लोगों को अपनी स्क्रीन के ऊपर दिख रहा होगा। अब आगे हमें यहाँ पे समय के मात्रक दिए गए हैं, यूनिट्स ऑफ टाइम हमें यहाँ पे देखने को मिलेगा। तो देखिएगा सबसे पहला रिलेशन हमें क्या दिया है, सबसे पहला रिलेशन दिया है वन पिको सेकेंड। ये आपसे डायरेक्टली पूछ लिया जाएगा, सीधे सीधे पूछा जाएगा कि एक पिको सेकेंड बराबर होता है। चार ऑप्शन दे दिए जाएंगे जिसमें आपको ten raise to the power minus twelve second भी लिखा हुआ मिलेगा। तो अगर आपको पता रहेगा कि हाँ एक पिको सेकेंड बराबर दस की घात माइनस बारह सेकेंड यानी ten raise to the power minus twelve second होता है, तो तुरंत आप आंसर कर पाएंगे। जरूर याद कर लीजिएगा, ये पहला वाला रिलेशन आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आपसे पूछा जा सकता है वन पिको सेकेंड बराबर होता है तो आप क्या बोलेंगे, ten raise to the power minus twelve second के, ये आपको ध्यान रखना है। और पिको सेकेंड को हम शॉर्ट में क्या लिखते हैं, पीएस। क्या लिखते हैं, पीएस। इस पीएस का मतलब क्या हो जाएगा, पी से मतलब क्या होगा, पिको। क्या हो जाएगा, पी से मतलब हो जाएगा पिको और एस से मतलब सेकेंड हो जाएगा, ये आपको ध्यान रखना है। तो one pico second is equal to ten raise to the power minus twelve second होता है, समझिएगा, ठीक है।
अब देखिएगा एक नैनो सेकेंड यहाँ पे आया हुआ है, ठीक है। अभी ऊपर हमारा क्या आया हुआ था, एक नैनोमीटर आया हुआ था, ठीक है, नैनोमीटर आया हुआ था। तो वहां पे क्या हो गया था, दस की घात माइनस नौ मीटर में हो गया था। अब यहाँ पे एक नैनो तो आया ही हुआ है, बस यहाँ पे सेकंड आ गया है, तो पावर तो यही रहेगी दस की घात माइनस नौ। अब क्योंकि यहाँ पे समय के मात्रक को पढ़ रहे हैं तो यहाँ पे सेकंड आ जाएगा। ऊपर हम मीटर को पढ़ रहे थे, मीटर वाले मीटर में पढ़ रहे थे ना, ठीक है। ऊपर हम लंबाई के मात्रक को पढ़ रहे थे, मीटर में हमारा दिया हुआ था एक नैनोमीटर लिखा हुआ था, तो हमने क्या लिखा था, दस की घात माइनस नौ मीटर लिखा हुआ था, ये आपको पता था, ये हमने पढ़ा हुआ था ऊपर अभी, ठीक है। लेकिन यहां पे क्या हो जाएगा, यहां पे आपका क्या हो जाएगा, एक नैनो सेकेंड बराबर क्या हो जाएगा, दस की घात माइनस नौ। पावर तो सेम वही रहेगी, बस यहाँ पे सेकंड हो जाएगा क्योंकि हम समय के मात्रक को पढ़ रहे हैं। ये आपको यहाँ पे समझ में आ गया होगा। अब देखिएगा नेक्स्ट, एक माइक्रो सेकेंड बराबर क्या होता है, केवल आप माइक्रो पे फोकस कीजिए। माइक्रो जहां पे आपको लिखा हुआ मिलेगा, घात आपकी क्या आएगी, दस की घात माइनस छह आता है, ठीक है। और जो मात्रक होगा उसी के अकॉर्डिंग आगे लिख देंगे। अब यहाँ पे एक माइक्रो और यहाँ पे सेकंड दिया हुआ है, तो एक माइक्रो सेकंड बराबर क्या हो जाएगा, दस की घात माइनस छह। अब क्योंकि सेकंड है तो यहाँ पे हम सेकंड लिख देंगे, ठीक है। अभी ऊपर हमने एक माइक्रोन बराबर पढ़ा हुआ था, अभी मैंने जस्ट ऊपर आपको पढ़ाया हुआ था, वो आपको समझ में आ गया होगा। तो यूनिट्स के हिसाब से हम डिसाइड करते हैं आगे हमें लिखना क्या। जैसे हम यहाँ पे समय के मात्रक को पढ़ रहे हैं तो सेकंड लिखेंगे, अगर लंबाई के मात्रक को पढ़ेंगे मीटर लिखेंगे, ठीक है। द्रव्यमान के मात्रक को पढ़ेंगे तो किलोग्राम ऐसे लिखा जाता है ना, अभी ऊपर ही मैंने आपको बताया, तो ये आपको समझ में आ गया होगा कि एक माइक्रो सेकेंड बराबर क्या हो जाएगा, दस की घात माइनस छः second, ten raise to the power minus six second यहाँ पे हो जाएगा। ये आपको समझ में आ गया होगा। अब समझेंगे यहाँ पे क्या दिया है, वन मिली सेकेंड दिया हुआ है, जैसा कि आपको अपनी स्क्रीन के ऊपर यहाँ पे दिख रहा होगा। वन मिली सेकेंड बराबर क्या होता है, वन मिली सेकेंड बराबर आपका हो जाएगा ten raise to the power minus three second हो जाएगा। अभी ऊपर हमने क्या पढ़ा हुआ था, ऊपर हमने जब मैं आपको लंबाई के मात्रक के बारे में पढ़ा रहा था तो हमने एक मिलीमीटर पढ़ा था। क्या पढ़ा था मैं आपको बता देता हूं, एक मिली, मिली के बाद क्या लिखा हुआ था, मीटर लिखा हुआ था। तो एक मिलीमीटर बराबर क्या होता है, अभी ऊपर ही मैंने आपको बताया था, दस की घात माइनस तीन, और क्या लिखेंगे यहाँ पे, हम लिखेंगे यहाँ पे मीटर, क्योंकि हम लंबाई के मात्रक के बारे में पढ़ रहे हैं, मिलीमीटर है, मीटर लिखा हुआ है ना, तो इसीलिए ये मीटर में हो जाता है। अब देखिएगा अगर ये आपको याद है तो आप ये वाला आंसर आसानी से कर पाएंगे। वन मिली, मिली आपको लिखा हुआ मिलेगा तो तुरंत आप समझ जाएंगे कि हाँ दस की घात क्या होगी, माइनस तीन होगी, ठीक है, ये तो आप समझ जाएंगे। अब आगे देखिएगा क्या लिखा, सेकंड लिखा है तो इसीलिए दस की घात माइनस तीन, यहाँ पे हम क्या कर देंगे, सेकंड लिख देंगे। बस इतना आपको समझना है। अगर मीटर वाला सब याद कर लेंगे तो आप यहाँ पे देखिए जो द्रव्यमान के मात्रक होंगे, समय के मात्रक होंगे, सब कुछ आप अच्छे से यहाँ पे समझ जाएंगे, ठीक है। देखिए यहाँ पे आपको इस शब्द पे फोकस करना, जो मिली लिखा हुआ, मिली लिखा हुआ मिलेगा, इसका मतलब दस की घात क्या होगी, माइनस तीन होगी। अगर आपको माइक्रो लिखा हुआ मिलेगा, दस की घात क्या होगी, आप बोलेंगे माइनस छः होगी, ठीक है। नैनो लिखा हुआ मिलेगा, नैनो पे केवल सेकंड से हमें मतलब नहीं, क्योंकि ये तो चेंज होता रहता है, कहीं आपको सेकंड लिखा हुआ मिलेगा, कहीं मीटर लिखा हुआ मिलेगा, समझिएगा। नैनो लिखा हुआ मिलेगा तो आप क्या बोलेंगे, दस की घात आपकी क्या हो जाएगी, माइनस नौ होगी। ये आपको ध्यान रखना है, इस पे आपको फोकस करना है। अभी मैं आपको एक टेबल भी दिखाऊंगा जिससे आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो आगे देखेंगे हम, यहाँ पे लिखा भी हुआ है, लंबाई, द्रव्यमान तथा समय के अन्य मात्रकों हेतु एस आई उपसर्गों की सारणी की मदद ले सकते हैं। तो आपको यहाँ पे एक सारणी दिख रही होगी, देखिएगा यहाँ पे एक सारणी, आपको एक टेबल यहाँ पे दिख रही होगी। एक तरफ यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, दस का घातांक, एक तरफ प्रत्यय, एक तरफ संकेत, फिर यहाँ पे दस का घातांक, प्रत्यय, संकेत, ये आपका लिखा हुआ है। तो समझिएगा, अगर दस की घात यहाँ पे माइनस वन होगी, समझिएगा ten raise to the power minus one, इसका मतलब प्रत्यय क्या होगा, डेसी, और संकेत में हम इसको डी से लिखेंगे, ठीक है। अगर आपको दस की घात माइनस दो लिखी हुई मिलेगी, दस की घात माइनस दो लिखी हुई मिलेगी, तो प्रत्यय क्या होगा, सेंटी होगा, और सी से इसको हम रिप्रेजेंट करेंगे। अभी ऊपर ही मैंने आपको पढ़ाया हुआ था, one centimetre is equal to क्या होता है, तो आपने देखा था दस की घात माइनस दो मीटर आया हुआ था ना, यानी देखिए घातांक क्या है, घातांक यहाँ पे माइनस दो है ना, प्रत्यय सेंटी और यहाँ पे संकेत सी। तो ये आप समझ गए होंगे। तो आप इन प्रत्यय के मदद ले सकते हैं, जो प्रत्यय यहाँ पे लिखे हुए हैं इनसे भी आप यहाँ पे जो ऊपर अभी मैंने आपको बताया वो टॉपिक अपना कंप्लीट कर सकते हैं। अब जैसे देखिएगा मिली, अभी ऊपर ही मैंने आपको बताया, जब मिली आपको लिखा हुआ मिले तो घात क्या होगी दस की, दस की घात आपकी हो जाएगी माइनस तीन। अब देखिएगा मिली के बाद क्या लिखा है, मीटर लिखा है तो मीटर लिखेंगे, अगर सेकंड लिखा हुआ है तो सेकंड लिख देंगे, ग्राम लिखा हुआ है तो ग्राम लिख देंगे, ऐसे आपको समझना है, ठीक है। तो इसी तरीके से ये टेबल आपको समझनी है। देखिएगा माइक्रो, माइक्रो का मतलब क्या होता है, अगर आपको माइक्रो लिखा हुआ मिले इसका मतलब होगा दस की घात जो आपकी होगी वो माइनस छः होगी। अभी ऊपर ही ये मैंने आपको समझा दिया है। अगर आपको नैनो लिखा हुआ मिलेगा, दस की घात क्या होगी, नैनो लिखा हुआ मिलेगा तो दस की घात माइनस नौ होगी, ये आपको ध्यान रखना है। पीको लिखा हुआ मिलेगा तो दस की घात क्या होगी, दस की घात आपकी माइनस ट्वेल्व हो जाएगी, ये आपको ध्यान रखना हो, पी से रिप्रेजेंट करेंगे। फिर इसके बाद अगर आपको फेमटो लिखा हुआ मिलेगा तो दस की घात क्या हो जाएगी, माइनस पंद्रह। एटो लिखा हुआ मिलेगा दस की घात माइनस अट्ठारह, ए से इसको और फेमटो को एफ से रिप्रेजेंट करते हैं। तो इसी तरीके से आपको समझना है। देखिए आपको यहां तक अगर आप फेमटो तक भी तैयार कर लेते हैं तब भी आपको आसानी से आपका काम बन जाएगा, इससे ज़्यादा आपसे पूछा नहीं जाता है, ध्यान रखिएगा। लेकिन इसके आगे भी यहाँ पे देखिएगा क्या दिया हुआ है, देखिएगा एक टेबल आपको यहाँ भी दिख रही होगी, इसको समझिएगा। यहाँ पे देखिए दस का घातांक प्रत्यय और संकेत लिखा हुआ है, एग्जा, एग्जा लिखा हुआ है। देखिए अगर दस का घातांक आपको क्या लिखा हुआ मिले, अट्ठारह, दस की घात अट्ठारह, इसका मतलब प्रत्यय एग्जा संकेत ई, ये आपको ध्यान रखना है। पेटा लिखा हुआ मिले, देखिएगा पेटा, अगर दस की घात पंद्रह, ठीक है, क्या हो जाएगा, दस की घात पंद्रह हो जाएगा अगर पेटा आपको लिखा हुआ मिलेगा, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। और पी से रिप्रेजेंट करते हैं। देखिए ऊपर एक्सा था, अगर एक्सा लिखा हुआ मिलेगा तो दस का घातांक दस की घात अट्ठारह होगा, ये ऊपर मैंने लिख भी दिया आपको समझाने के लिए। अगर आपको पेटा लिखा हुआ मिलेगा दस की घात क्या होगा, घातांक क्या हो जाएगी, यहाँ घातांक आपका हो जाएगा पंद्रह। अगर टेरा लिखा हुआ मिलेगा, टेरा का मतलब दस का घातांक क्या होगा, बारह हो जाएगा, टी से रिप्रेजेंट करेंगे। गीगा लिखा हुआ मिलेगा तो दस का घातांक क्या हो जाएगा, नौ हो जाएगा। अभी ऊपर ही मैंने आपको गीगा के बारे में पढ़ाया हुआ था, आया हुआ था गीगा मीटर। फिर इसके बाद देखिएगा यहाँ पे मेगा, अगर आपको मेगा लिखा हुआ मिले तो दस का घातांक क्या होगा, छह होगा, ये आपको ध्यान रखना है और एम से रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। अब देखिए अगर आपको किलो लिखा हुआ मिलेगा तो आप दस का घातांक क्या लिखेंगे, तीन लिखेंगे, ठीक है। अभी ऊपर ही मैंने आपको पढ़ाया हुआ था, एक किलोमीटर वाला पढ़ाया हुआ था ना, वहां पे दस की घात क्या आई हुई थी, तीन आई हुई थी ना, आपको पता है ना, अभी ऊपर ही मैंने आपको समझाया। फिर इसके बाद अगर आपको हेक्टो लिखा हुआ मिले, एच से रिप्रेजेंट करते, दस का घातांक दो होता है। डेका के लिए दस की घात यहाँ पे एक होगी, घातांक एक, और डी ए से रिप्रेजेंट करते हैं। तो ये टेबल आप लोग अच्छे से जरूर पढ़ लीजिएगा। अगर ये टेबल तैयार कर लेंगे तो जो ऊपर अभी ये सब मैंने आपको समय के मात्रक, द्रव्यमान के मात्रक ये सब पढ़ाए ना, ये आपका क्लियर हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए जैसे यहाँ पे पिको लिखा हुआ था, आपको पिको पे फोकस करना है, वन पिको, सेकेंड अभी रहने दीजिए, केवल आप पिको पे फोकस कीजिए। पिको लिखा है, इसका मतलब दस का घातांक आपका क्या हो जाएगा, माइनस बारह हो जाएगा। जो अभी टेबल मैंने आपको नीचे दिखाई वहां पे पिको लिखा हुआ था, पिको का जब पिको लिखा हुआ मिले तो दस का, दस की पावर हम क्या लेते हैं, घातांक माइनस बारह, दस की घात माइनस बारह हो जाएगा। अब आगे देखिए सेकंड लिखा हुआ है तो आगे हम यहाँ पे सेकंड जोड़ देंगे, बस ये आपको ध्यान रखना। कितना सिंपल है, अभी मैं आपको दिखाता हूं। देखिएगा पिको, पी से रिप्रेजेंट करते हैं, घातांक दस का क्या लेते हैं, माइनस बारह, यही तो लेते हैं, अभी ऊपर समझा दिया मैंने आपको।
तो ध्यान रखिएगा। अब देखिएगा यहाँ पे नोट पॉइंट में आपका कुछ लिखा हुआ है, समझते हैं इसको क्या लिखा हुआ है। Ten raise to the power minus ten metre is equal to one angstrom होता है। ये तो मैंने अभी आपको ऊपर ही बताया हुआ था सारणी की मदद से। उदाहरण के तौर पे एक माइक्रोमीटर बराबर क्या हो जाएगा, तो एक माइक्रोमीटर बराबर क्या हो जाएगा, आप लिखेंगे एक, और माइक्रो होता है तो क्या लिखते हैं, दस की घात हम क्या लिखते हैं, माइनस छह लिखते हैं। अब माइक्रोमीटर है तो आगे हम यहाँ पे मीटर लिख देंगे एम, बस हो गया ना सॉल्व। अगर आपसे पूछा जाए एक माइक्रोमीटर बराबर क्या, तो आप लिखेंगे one into ten raise to the power minus six metre. ये आपका चेंज हो गया। ऊपर जो सारणी आपकी है उसी के हेल्प से आप इसको सॉल्व कर पाएंगे अगर आपको पता होगा। या फिर देखिएगा नेक्स्ट दिया है, या फिर एक नैनो सेकेंड बराबर क्या हो जाएगा, one into ten raise to the power. अब देखिए नैनो लिखा हुआ है, केवल अभी आप नैनो पे फोकस कीजिए। जो नैनो लिखा हुआ है, जब नैनो आपको लिखा हुआ मिलता है तो ten raise to the power आप क्या लेते हैं, माइनस नौ लेते हैं। ये देखिएगा नैनो दस की घात माइनस नौ आती है, तो दस की घात माइनस नौ। अब सेकेंड है तो आगे हम यहाँ पे सेकेंड लिख देंगे, और एक नैनो सेकेंड तो एक गुणे यहाँ पे दस की घात माइनस नौ सेकेंड, ऐसे आप लिख सकते हैं। ये आपको समझ में आ गया होगा। फिर आपको यहाँ पे देखिएगा, आपको समझाने के लिए नेक्स्ट यहाँ पे क्या लिखा है, one femto kilogram is equal to क्या हो जाएगा। अब देखिए फेमटो लिखा हुआ है, फेमटो का मतलब क्या होता है, दस की घात हम क्या लेते हैं, माइनस पंद्रह लेते हैं। अभी ऊपर ही मैंने आपको समझाया। तो दस की घात माइनस पंद्रह और एक पूछा गया तो one into ten raise to the power minus fifteen ये हो जाएगा। और क्या है, किलोग्राम है तो लिख देंगे यहाँ पे किलोग्राम, आगे केजी लिख देंगे, बस हो गया चेंज आपका कितनी आसानी से। तो यहाँ पे आपको ये भी समझाया गया कि आप इस टेबल की हेल्प लेकर के यहाँ पे ये छोटे-छोटे जो क्वेश्चंस होते हैं उनको आप सॉल्व कर पाएंगे। और ये टेबल आपको लर्न होगी ना, तो जब आप इस चैप्टर के न्यूमेरिकल्स को सॉल्व करेंगे बड़े आसानी से सॉल्व कर पाएंगे। तो ये टॉपिक आपका क्लियर हो गया होगा। अब नेक्स्ट हम देखेंगे हमारा अगला टॉपिक क्या दिया है, मापक यंत्र। अब ये मापक यंत्र क्या होता है इसको समझेंगे। इंग्लिश में क्या बोलते हैं, मेजरिंग डिवाइसेस। मापक मतलब मेजरिंग और यंत्र मतलब डिवाइसेस हो जाएगा, यानी मेजरिंग डिवाइसेस। अब ये मापक यंत्र क्या होते हैं समझिएगा बहुत ही ध्यान से। यहाँ पे लिखा हुआ है ऐसे यंत्र जिनकी सहायता से भौतिक राशियों का मापन किया जाता है मापक यंत्र कहलाते हैं। अब आपसे डायरेक्ट एक क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि ऐसे यंत्र जिनकी सहायता से भौतिक राशियों का मापन किया जाता है वे क्या कहलाते हैं। चार ऑप्शन दे दिए जाएंगे जिसमें आपको मापक यंत्र भी लिखा हुआ मिलेगा, तो आप क्या बोलेंगे, मापक यंत्र कहलाते हैं। अब फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे उदाहरण के तौर पे देखेंगे वर्नियर कैलिपर्स, पेंच मापी, पैमाना, ये सब क्या है, ये सब मापक यंत्र हैं, मेजरिंग डिवाइसेस हैं, ये आपको ध्यान रखना है। वर्नियर कैलिपर्स, पेंच मापी, और पैमाना इत्यादि, ये सब क्या है, ये सब मापक यंत्र हैं। फिर नेक्स्ट पॉइंट यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, प्रत्येक मापक यंत्र के मापन की यथार्थता की एक सीमा होती है, एक लिमिट होती है। ध्यान रखिएगा, किसी मापक यंत्र द्वारा जिस सीमा तक यथार्थ मापन किया जा सकता है, यानी सही सही मापन किया जा सकता है, वह सीमा उसकी यथार्थता की सीमा कहलाती है। ये आपको ध्यान रखना है। फिर इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है कि किसी यंत्र की वह न्यूनतम माप जिसको उस यंत्र द्वारा यथार्थता पूर्वक यानी सही सही ज्ञात किया जा सकता है, उस मापक यंत्र का अल्पतमांक कहलाती है। ये भी आपको यहाँ पे ध्यान रखना है, ठीक है। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपके यहाँ पे लिखे हुए हैं। अब देखिएगा, इसके बाद आप लोगों को यहाँ पे सबसे पहले वर्नियर कैलिपर्स के बारे में बताया गया है। वर्नियर कैलिपर्स, इसके बारे में आप लोगों ने पढ़ा होगा क्लास नाइन्थ में। क्लास नाइन्थ में आप लोगों को वर्नियर कैलिपर्स के बारे में पढ़ाया जाता है और इसका प्रैक्टिकल भी कराया जाता है, ठीक है। आप लोगों ने प्रैक्टिकल जरूर किया होगा और वर्नियर कैलिपर्स को देखा होगा। अगर देखा है, प्रैक्टिकल किया है, तो ये जो थ्योरी अभी मैं आपको बताने जा रहा हूं ये सब आपको पहले से पता होगी। तो देखेंगे यहाँ पे क्या लिखा है, वर्नियर कैलिपर्स एक ऐसा यंत्र है जिसका उपयोग 0.01 सेंटीमीटर तक की अल्प लंबाइयों के मापन हेतु प्रयुक्त किया जाता है। ये आपका यहाँ पे लिखा हुआ, जैसा कि आपको अपनी स्क्रीन के ऊपर दिख रहा होगा। क्या लिखा है कि वर्नियर कैलिपर्स एक ऐसा यंत्र है जिसका उपयोग 0.01 सेंटीमीटर की अल्प लंबाइयों के मापन हेतु प्रयुक्त किया जाता है। ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। सबसे पहला पॉइंट यही हो गया। अब देखिएगा नीचे आपको क्या बताया गया, वर्नियर कैलिपर्स का अल्पतमांक, जिसको हम इंग्लिश में क्या बोलेंगे, least count of vernier calipers. तो सबसे पहले इसके अंतर्गत पहला पॉइंट क्या लिखा है कि वर्नियर पैमाने के एक भाग की लंबाई मुख्य पैमाने के एक भाग की लंबाई से कम होती है, इस अंतर को वर्नियर का अल्पतमांक कहते हैं। अब ये लाइन जो आपने पढ़ी ये आपको तभी समझ में आएगी जब कभी आप लोगों ने वर्नियर कैलिपर्स का यूज किया होगा या कम से कम आप लोगों ने वर्नियर कैलिपर्स को देखा होगा, तभी आपको ये समझ में आएगा। और अगर नहीं देखा है तो आपके पास यही चॉइस है कि आप इस लाइन को डायरेक्ट क्या कीजिए, लर्न कर लीजिए बस। और देखा है तो फिर आपको ये लर्न करने की जरूरत ही नहीं, आपको पता होगा वर्नियर पैमाने के एक भाग की लंबाई मुख्य पैमाने के एक भाग की लंबाई से कम होती है, इस अंतर को वर्नियर का अल्पतमांक कहते हैं। फिर आगे क्या लिखा है, यदि वर्नियर पैमाने के एन भाग मुख्य पैमाने के एन माइनस वन भागों के बराबर हैं, तब वर्नियर पैमाने का एक भाग बराबर मुख्य पैमाने के एन माइनस वन अपॉन में एन भाग, ये आपका हो जाएगा। यहाँ पे एक फॉर्मूला छोटा सा दिया हुआ है, लेकिन ये आपसे पूछा नहीं जाता, मैं आपको पहले ही बता दे रहा हूँ, ये आपसे पूछा नहीं जाएगा, बस आप जानकारी के लिए यहाँ पे जान लीजिए, ठीक है। तो ये आपने देखा। फिर नेक्स्ट यहाँ पे क्या दिया है, इसलिए अल्पतमांक बराबर क्या हो जाएगा, क्या लिखा है यहाँ पे, अल्पतमांक बराबर मुख्य पैमाने का एक भाग माइनस वर्नियर पैमाने का एक भाग इज इक्वल टू, यहाँ पे आगे इसको सॉल्व करेंगे तो क्या मिलेगा, मुख्य पैमाने का एक भाग माइनस मुख्य पैमाने के एन माइनस वन अपॉन में क्या हो जाएगा, एन भाग के, ये आपका यहाँ पे हो जाएगा। तो देखिए इससे आपका कोई मतलब नहीं है, आपका मतलब है इससे, ये जो लिखा हुआ है ये वाला फॉर्मूला, ये आपको याद करना है और यही आपसे पूछा भी जाता है, ठीक है। वर्नियर पैमाने का अल्पतमांक बराबर क्या होता है, मुख्य पैमाने के एक भाग की लंबाई अपॉन में वर्नियर पैमानों पर भागों की कुल संख्या, ये आपको लर्न कर लेना है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। फिर इसके बाद दिया है साधारण वर्नियर कैलिपर्स का अल्पतमांक 0.01 सेंटीमीटर होता है। अल्पतमांक यहाँ पे आपको दिया हुआ है। Least count of vernier calipers कितना होता है, अगर आपसे पूछा जाए least count of vernier calipers is, तो आप क्या बोलेंगे, 0.01 सेंटीमीटर। ये तो आपका सेंटीमीटर में लिखा हुआ है, आपको देखिए ऑप्शन में मिलीमीटर में भी लिखा हुआ मिल सकता है। सेंटीमीटर में तो आपने जान लिया कि साधारण वर्नियर कैलिपर्स का अल्पतमांक यानी लीस्ट काउंट इसका 0.01 सेंटीमीटर, 0.01 ये तो आपका सेंटीमीटर में हो गया। अगर आपसे मिलीमीटर में पूछ लिया जाएगा तब आप क्या करेंगे, अगर आपसे मिलीमीटर में पूछा जाएगा तो आप क्या बोलेंगे, 0 पॉइंट, ठीक है, 0 पॉइंट, फिर इसके बाद लिखेंगे 1, फिर एम एम लिख देंगे। ये आपका मिलीमीटर में होता है। साधारण वर्नियर कैलिपर्स का अल्पतमांक मिलीमीटर में 0.1 मिलीमीटर होगा, ध्यान रखिएगा। और साधारण वर्नियर कैलिपर्स का अल्पतमांक सेंटीमीटर में 0.01 सेंटीमीटर होता है, ये ध्यान रखिएगा। सेंटीमीटर में भी याद होना चाहिए और मिलीमीटर में भी याद होना चाहिए, दोनों तरीके से ये आपको याद होना जरूरी है। अब देखेंगे नेक्स्ट पॉइंट, सेकंड पॉइंट क्या लिखा है। सेकंड पॉइंट है वर्नियर कैलिपर्स के दोनों जबड़ों को आपस में स्पर्श कराने पर यदि मुख्य पैमाने की शून्य रेखा वर्नियर पैमाने की शून्य रेखा के ठीक सीध में ना हो तो यह दोष शून्यांक त्रुटि कहलाता है। ये देखिए, ये जो लाइन है ना, ये टोटली प्रैक्टिकल बेस लाइन आपकी यहाँ पे लिखी हुई है। अगर आपने वर्नियर कैलिपर्स का यूज किया है, प्रैक्टिकल किया है, तो आपको ये लाइन तुरंत समझ में आ जाएगी, नहीं तो फिर इसके लिए आपको यहाँ पे क्या करना होगा, डायरेक्ट आपको लर्न करना होगा, ठीक है। अगर वर्नियर कैलिपर्स आपने यूज किया है तो ये आपको पता होगा। यहाँ पे क्या लिखा है, वर्नियर कैलिपर्स के दोनों जबड़ों को आपस में स्पर्श कराने पर यदि मुख्य पैमाने की शून्य रेखा वर्नियर पैमाने की शून्य रेखा के ठीक सीध में ना हो तो यह दोष शून्यांक त्रुटि कहलाता है। फिर यहाँ पे देखिए क्या लिखा है, प्रेक्षित लंबाई इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, मुख्य पैमाने की माप प्लस वर्नियर का मिलने वाला चिन्ह और गुणे में अल्पतमांक, ये लिखा हुआ, ये प्रेक्षित लंबाई निकालने के लिए लिखा हुआ है। और वास्तविक लंबाई के लिए क्या हो जाएगा, वास्तविक लंबाई इज इक्वल टू क्या होता है, प्रेक्षित लंबाई माइनस शून्यांक त्रुटि, और जो शून्यांक त्रुटि होगी वो चिन्ह सहित यहाँ पे होनी चाहिए, ध्यान रखिएगा। यानी सिंबल भी यहाँ पे मायने रखता है, चिन्ह भी देखा जाएगा, धनात्मक ऋणात्मक ये देखा जाएगा, ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो ये आपको यहाँ पे समझ में आया होगा। और देखिए, अगर आपने वर्नियर कैलिपर्स यूज किया है, क्लास, क्लास नाइन्थ का टॉपिक है ये आपका, क्लास नाइन्थ का टॉपिक ये आपका है, प्रैक्टिकल भी कराया जाता है, अगर आपने पढ़ा होगा तो ये सब आपको पता होगा, और नहीं पढ़ा है तो मैं आपको बता दूं आपको इसमें क्या-क्या याद होना चाहिए इस टॉपिक में। सबसे पहले साधारण जो वर्नियर कैलिपर्स है इसका अल्पतमांक आपको सेंटीमीटर और मिलीमीटर में याद होना चाहिए, ये याद कर लीजिएगा, मैंने आपको बता दिया, ठीक है। फिर इसके बाद देखिएगा आपको ये फॉर्मूला यहाँ पे अच्छे से लर्न कर लेना है, ये देख लीजिएगा दो बातें, फिर इसके बाद यहाँ पे ये जो लास्ट की दो लाइन लिखी है ये दो बातें, इनको देख लीजिएगा, बस इतने में आपका काम हो जाएगा। और वैसे भी आप लोगों से यहाँ पे मैं आपको बता दूं, वर्नियर कैलिपर्स से रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे नहीं जा रहे हैं, पिछले कई सालों से क्वेश्चंस आपके नहीं पूछे गए हैं वर्नियर कैलिपर से रिलेटेड, लेकिन फिर भी जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मैंने आपको बताए हैं देख लीजिएगा। अब नेक्स्ट देखेंगे यहाँ पे, नेक्स्ट हमारा टॉपिक है पेंच मापी, जिसको हम इंग्लिश में क्या बोलते हैं, स्क्रू गेज बोलते हैं, ये आपको पता होगा। पेंच मापी ये भी आपका क्लास नाइन्थ का ही टॉपिक है। क्लास नाइन्थ में जब आप साइंस पढ़ते हैं पहला ही चैप्टर आपको देखने को मिलेगा, उसी चैप्टर में आपका ये सब टॉपिक दिया हुआ है, पेंच मापी वाला दिया हुआ है, वर्नियर कैलिपर्स दिया है, सब कुछ आपका दिया हुआ है। तो देखिएगा यहाँ पे क्या लिखा है, पेंच मापी एक ऐसा यंत्र है जिसके द्वारा अत्यंत छोटी लंबाई को भी मापा जा सकता है। यानी कहा जाए तो आप ये मान सकते हैं कि अत्यंत छोटी लंबाई को मापने के लिए पेंच मापी का प्रयोग किया जाता है।
पेंच के सिरों को एक चक्कर पूरा घुमाने में उसकी नोक जितनी आगे या पीछे होती है उस दूरी को पेंच का चूड़ी अंतराल कहते हैं। अब ये भी प्रैक्टिकल बेस लाइन यहाँ पे लिखी हुई है। पेंच मापी ये भी आप लोगों ने देखा होगा, ठीक है। अब यहाँ पे एक लाइन लिखी हुई है, साधारण पेंच मापी का जो चूड़ी अंतराल होता है, चूड़ी अंतराल कितना होता है, 0.1 सेंटीमीटर होता है, सेंटीमीटर में आपका दिया हुआ है। ये लाइन आपको याद होनी चाहिए, साधारण पेंच मापी का चूड़ी अंतराल 0.1 सेंटीमीटर होता है। अब देखिएगा आपको यहाँ पे एक फॉर्मूला देखने को मिल रहा होगा, ये फॉर्मूला आपको याद कर लेना है। पेंच मापी का अल्पतमांक बराबर क्या होता है, पेंच का चूड़ी अंतराल अपॉन में गोलीय पैमाने पर बने कुल भागों की संख्या। अगर आपसे कोई क्वेश्चन पेच मापी से रिलेटेड पूछा जाएगा, पेच मापी का अल्पतमांक पूछा जाएगा, तो देखिएगा पेच का चूड़ी अंतराल ये आपको दिया रहेगा, आपको पता ही है। फिर इसके बाद गोलीय पैमाने पर बने कुल भागों की संख्या भी आपको दी होगी क्वेश्चन में, तभी आपसे अल्पतमांक पूछा जाएगा। तो ये फॉर्मूला आपसे ये फॉर्मूला ही डायरेक्ट पूछा जा सकता है कि पेच मापी के अल्पतमांक का सूत्र क्या होता है। तो देखिए इसमें आपको क्या करना है, ये फॉर्मूला आपको लर्न कर लेना है। फिर समझिएगा आगे क्या लिखा है, पेच मापी द्वारा प्रेक्षित माप क्या होती है। समझिएगा, पेच मापी द्वारा प्रेक्षित माप इज इक्वल टू होता है मुख्य पैमाने की माप प्लस वृत्तीय पैमाने को आधार रेखा से मिल, मिलने वाला चिन्ह, ये आपका लिखा हुआ है, गुणे अल्पतमांक, ये आपका होता है यहाँ पे पेच मापी द्वारा प्रेक्षित माप। देखिए ये आपसे नहीं पूछा जाएगा, मैं आपको पहले ही बता दे रहा हूँ, यहाँ पे लिखा हुआ है लेकिन ये आपसे पूछा नहीं जाएगा। ज़्यादा से ज़्यादा आपसे पेच मापी का चूड़ी अंतराल पूछा जा सकता है, अल्पतमांक का फॉर्मूला पूछा जा सकता है, या फिर अल्पतमांक से रिलेटेड एक न्यूमेरिकल आपसे पूछा जा सकता है। और मैं आपको बता दूं पेच मापी से रिलेटेड अभी आपसे कई सालों से लास्ट ईयर के पेपर को आप चेक कीजिएगा, क्वेश्चंस आपको देखने को नहीं मिलेंगे, मैं आपको पहले ही बता दे रहा हूं। और अगर आप यहाँ पे यथार्थ माप देखेंगे पेच मापी में, तो यथार्थ माप बराबर क्या होता है, प्रेक्षित माप माइनस शून्यांक त्रुटि, ये आपका होता है यथार्थ माप पेच मापी के लिए, ये आपको ध्यान रखना है। तो ये आपका टॉपिक यहाँ पे हो गया पेच मापी। तो मैं आपको बता दूं ये जो दोनों टॉपिक्स आपने अभी देखे, वर्नियर कैलिपर्स और पेच मापी, यहाँ से मैं आपको बता दूं अगर पिछले दो तीन चार सालों की बात की जाए तो वहाँ पे आपको क्वेश्चंस नहीं देखने को मिल रहे हैं। अगर पूछा भी गया तो एक आध क्वेश्चन पूछा गया, ठीक है, वो भी बहुत सिंपल सा। तो यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मैंने आपको बताए हैं वो आप देख लीजिएगा, और जो मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट आपका था जो स्टार्टिंग में मैंने आपको बताया हुआ है, ये आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो आपको मैंने यहाँ पे प्रकाश वर्ष के बारे में बढ़ाया। यहाँ से क्वेश्चंस जरूर आते हैं, माध्य सौर दिवस, फिर इसके बाद यहाँ पे लंबाई, द्रव्यमान तथा समय के अन्य मात्रक, ये पूरा टॉपिक आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये आप अच्छे से पढ़ लीजिएगा, ठीक है। मैं आपको बता दूं अभी भी इस चैप्टर का थ्योरी पार्ट आप लोगों का कंप्लीटली फिनिश नहीं हुआ है।
अब नेक्स्ट वीडियो में मैं आप लोगों को क्या पढ़ाऊंगा वो मैं आपको बता दूं। नेक्स्ट वीडियो में मैं आप लोगों को इस चैप्टर का एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है सार्थक अंक, जहां से आपके एंट्रेंस एग्जाम में क्वेश्चंस पूछे ही जाते हैं, कंफर्म है, ये पढ़ाऊंगा सार्थक अंक। फिर इसके बाद कोटि मान, यही दो टॉपिक आपके इस चैप्टर के और बचे हुए हैं थ्योरी पार्ट में। और देखिए सार्थक अंक और कोटि मान, जब तक मैं आपको ये टॉपिक डिटेल में नहीं पढ़ाऊंगा आप सार्थक अंक से रिलेटेड एक भी न्यूमेरिकल्स को नहीं सॉल्व कर पाएंगे, ना ही कोटि मान से रिलेटेड न्यूमेरिकल्स को सॉल्व कर पाएंगे। तो ये टॉपिक मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में पढ़ा दूंगा। फिर नेक्स्ट वीडियो में इस चैप्टर का थ्योरी पार्ट आपका कंप्लीट हो जाएगा। फिर इसके बाद मैं आपको क्वेश्चंस करवा दूंगा। कोशिश यही रहेगी कि कम से कम मैं पाँच से छः पार्ट में ये चैप्टर आपका कंप्लीट करवा दूं, क्योंकि क्वेश्चंस भी आप लोगों के इस चैप्टर में काफ़ी दिए गए हैं, चालीस से ज़्यादा क्वेश्चंस दिए गए हैं विथ न्यूमेरिकल्स है। तो देखिए मैं आपको बता दूं, अगर आप इस चैप्टर के थ्योरी पार्ट को नहीं पढ़ेंगे तो आप इस चैप्टर के क्वेश्चंस को बिल्कुल सॉल्व नहीं कर पाएंगे, पहले ही बता दे रहा हूं। तो मैं आपको बता दूं, आज जो मैंने आपको पढ़ाया ये और पार्ट वन वाला, ये दोनों ही वीडियो को आप लोग अच्छे से देख लीजिएगा, जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बताए हैं उनको नोट कर लीजिएगा। अब नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको सार्थक अंक कोटि मान पढ़ा दूंगा, फिर इसके बाद चैप्टर के क्वेश्चंस करा दूंगा, ये चैप्टर आपका कंप्लीटली फिनिश हो जाएगा। तो अगर आज की इस वीडियो में आपको कोई बात नहीं समझ में आई हो तो आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा और साथ ही साथ हमारे चैनल Study With Abhimaan को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। सो आज की वीडियो में इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.